दोस्तों, उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी के नए विज्ञापन का इंतजार अभ्यर्थियों को बहुत ही बेसब्री से है, लेकिन विज्ञापन कब जारी होगा इसके लिए अभी फिलहाल कुछ भी निश्चित तौर से कह पाना मुश्किल होगा। पहले ये अनुमान लगाया जा रहा था कि अगले सप्ताह किसी भी समय ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, लेकिन फिलहाल ये जो खबर आप देख रहे हैं इसका सीधा संबंध है टीजीटी पीजीटी 2020 के विज्ञापन से। और इसमें खबर ये निकल के आया है कि तदर्थ शिक्षकों को राहत देने पर अभी निर्णय नहीं हो सका है और जब तक तदर्थ शिक्षकों को यानी कि एडहॉक टीचर्स के बारे में निर्णय नहीं होता है, विज्ञापन भी जारी नहीं हो पाएगा। तो टीजीटी पीजीटी 2020 में तदर्थ शिक्षकों को राहत देने पर सोमवार को कोई निर्णय नहीं हो सका। यह जरूर है कि बैठकों का दौर जारी है और जल्द ही फिर बैठक होगी। माना जा रहा है कि उसमें कोई रास्ता निकलेगा। उप मुख्यमंत्री की अगुवाई में बैठक में शिक्षकों की लिखित परीक्षा, भारांक, विनियमितीकरण सहित कई बिंदुओं पर मंथन हुआ। बैठक में अपर मुख्य सचिव आराधना शुक्ला, निदेशक माध्यमिक शिक्षा विनय कुमार पांडे, विशेष सचिव जयशंकर दुबे, उप शिक्षा निदेशक पीसी यादव और एमएलसी उमेश द्विवेदी सहित अन्य लोग मौजूद थे। फिलहाल देखते हैं कि इस पर निर्णय कब होता है, क्योंकि जब तक निर्णय नहीं होगा तब तक नया विज्ञापन जारी नहीं हो सकेगा, क्योंकि विज्ञापन इसी के लिए वापस लिया गया था। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी बात है, सरकार अगर इसे मान ले तो सिविल सेवा के जितने भी एस्पिरेंट हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है। तो सिविल सेवा परीक्षा में उम्र में भी छूट पर हो विचार, और ये बात कही है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को केंद्र सरकार और यूपीएससी से कहा कि कोविड नाइन्टीन जैसी असाधारण परिस्थिति को देखते हुए क्यों नहीं सिविल सेवा परीक्षा में अधिकतम उम्र सीमा में छूट दे दी जाए, क्योंकि एक अवसर दो अवसर की बात छोड़िए, उम्र सीमा आप डिसाइड कर दीजिए कि एक दो साल की छूट मिलेगी। और पिछली सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने वर्ष 2020 में अंतिम प्रयास करने वाले परीक्षार्थियों को एक और मौका देने पर सहमति जताई थी। तो जस्टिस ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली दो सदस्यीय पीठ ने केंद्र सरकार की ओर से पेश additional solicitor general S V Raju से सवाल किया कि पूर्व में भी न केवल अतिरिक्त मौके दिए गए बल्कि अधिकतम उम्र सीमा में भी छूट प्रदान की गई थी। आपको याद होगा 2011 वाला मैटर, जब सीसेट लागू हुआ था तो उस साल भी छूट मिली थी उसके अगले वर्ष। तो ऐसे में क्यों नहीं इस बार भी अधिकतम उम्र सीमा में छूट दे दी जाए। पीठ ने कहा कि हम यह उम्मीद करते हैं कि आप इस मसले को लेकर दृढ़ नहीं रहेंगे, यह असाधारण परिस्थिति है, सभी लोग इससे प्रभावित हुए हैं। याचिकाकर्ताओं के वकीलों का कहना था कि सिर्फ अतिरिक्त मौका देने से कोई फायदा नहीं, अधिकतम उम्र सीमा में छूट दी जानी चाहिए। उनका कहना था कि यह कठिन परीक्षा है, तैयारी के लिए Study material, कोचिंग क्लास की जरूरत पड़ती है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण यह सब संभव नहीं हो सका है। तो आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर पे। एलटी ग्रेड अर्हता के मसले पर जल्द सुलझ सकता है विवाद। बात यहाँ पर हो रही है हिंदी विषय के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों बात ये थी कि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे थे जब उन्होंने आवेदन किया तो वो हिंदी के लिए संस्कृत, जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदी की जो एलिजिबिलिटी थी उसमें यह था कि इंटरमीडिएट में संस्कृत का होना अनिवार्य है। तो संस्कृत एकल विषय से उन्होंने इंटरमीडिएट की परीक्षा दी थी, लेकिन उसका जो परिणाम था वो जारी नहीं हो पाया था। परिणाम बाद में आया, लेकिन यहाँ पर जो मामला था वो तब तक फंस चुका था। तो यहाँ पर देखो जो खबर है उसमें अभ्यर्थियों का कहना था कि आवेदन प्रक्रिया के दौरान उनकी शैक्षिक अर्हता पूरी हो गई है, लेकिन आयोग ने उनकी फाइलें रोक ली हैं। इस मसले पर सोमवार को अभ्यर्थियों ने आयोग में ज्ञापन भी दिया है। इसके बाद आयोग के मीडिया प्रभारी ने उन्हें आश्वस्त किया कि जल्द ही कोई निर्णय लिया जाएगा। तो एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत 15 मार्च 2018 से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई थी। आवेदन के लिए एक माह का समय दिया गया था। आवेदन प्रक्रिया के दौरान एलटी ग्रेड हिंदी के लिए निर्धारित शैक्षिक शैक्षिक अर्हता कई अभ्यर्थी पूरी नहीं कर रहे थे। उन्हें इंटरमीडिएट संस्कृत विषय के परिणाम का इंतजार था। तो जो संस्कृत का परिणाम था वो 29 अप्रैल को आया। इसके बाद हाईकोर्ट के आदेश पर आयोग ने आवेदन की तिथि बढ़ा दी और अर्हता पूरी करने के बाद अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे, लेकिन इनमें से आयोग में उनके शैक्षिक अभिलेखों की सत्यापन प्रक्रिया भी हो चुकी है, लेकिन इनका चयन औपबंधिक मानकर आयोग ने फाइलें रोक कर रखी हैं। तो ये मामला है और इस पर आश्वासन ये दिया गया कि जल्द ही ये मामला सुलझा लिया जाएगा। और शिक्षक भर्ती के बारे में बात करें तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के अभ्यर्थियों ने सोमवार को ले अपनी मांगों को लेकर निशातगंज स्थित निदेशालय का घेराव किया है। अभ्यर्थियों ने विभाग पर सौतेला व्यवहार करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि आवेदन के समय में त्रुटिवश उनका प्राप्तांक ज्यादा और पूर्णांक कम हो गया तो उन्हें सुधार का अवसर नहीं दिया गया, जबकि कई जिलों में मूल अभिलेखों से मिलान कर अभ्यर्थियों को नए शिक्षकों के पद पर नियुक्ति दे दी गई। अभ्यर्थियों ने बताया कि वे मांग को लेकर दिसंबर से जनवरी तक लगातार सैंतीस दिन उन्होंने प्रदर्शन किया था। अधिकारियों ने 10 दिन में समस्या के निस्तारण के लिए आश्वासन भी दिया, लेकिन अब तक कोई कदम उठाया नहीं गया है। और आगे चलते हैं चलते हैं अगली खबर पे। तो 1 मार्च से सुबह 9 बजे से प्राइमरी स्कूल उत्तर प्रदेश में खुलने जा रहे हैं। तो यहाँ पर महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने बता दिया है कि कक्षा 1 से 5 तक के लिए सुबह के 15 मिनट प्रार्थना और उपस्थिति दर्ज करने के लिए और आधे घंटे का समय होगा मिड डे मील के लिए। शिक्षकों का विभाजन विषय विशेषज्ञता के आधार पर न करके कक्षा अनुसार किया जाएगा और विद्यार्थियों के लर्निंग आउटकम प्राप्त कराने के लिए की जो जिम्मेदारी होगी वो संबंधित शिक्षक की होगी। गर्मियों में जो स्कूल होगा वो 8 बजे से शुरू होगा 2 बजे तक, सर्दियों में 9 बजे से 3 बजे तक। तो ये डिसाइड किया गया है। और आगे बढ़ते हैं तो जल जीवन मिशन के लिए कुल 3130 पदों पर भर्ती होने जा रही है, लेकिन यह भर्ती होगी आउटसोर्सिंग से। कुल तीन सौ उनसठ पद 3 साल के अनुबंध पर भरेंगे। 572 पदों पर प्रतिनियुक्ति से तैनाती का फैसला लिया गया है। यूपी सरकार जल जीवन की योजनाओं को रफ्तार देने के लिए 3000 से ज़्यादा लोगों की तैनाती करेगी।
यह लोग नए बनने जा रहे निदेशालय में रखे जाएंगे। इसमें अधिकारियों कर्मचारियों के 3130 पदों पर नियुक्ति जो होगी वो आउटसोर्स से होगी और तीन सौ उनसठ पद तीन साल के अनुबंध से भरे जाएंगे। इसके अलावा पाँच सौ बहत्तर पद प्रतिनियुक्ति से भरे जाएंगे। नवगठित नमामि गंगे और ग्रामीण जलापूर्ति निदेशालय में मुख्यालय, मंडल और जिला स्तर पर प्रशासनिक अमले की तैनाती की जानी है। इस निदेशालय को बनाने की सैद्धांतिक अनुमति पिछले साल सितंबर में दी गई थी। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, सहायक सांख्यिकी अधिकारी का परिणाम जारी कर दिया गया है, जिसे आप देख सकते हैं आयोग की वेबसाइट पर। और इसी के साथ ये खबर आ रही है कि अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में, यानी कि एडेड जूनियर हाई स्कूल में जो शिक्षक भर्ती परीक्षा होनी है, जिसको आप लोगों ने नाम दिया हुआ है सुपर टेट का, तो सुपर टेट के लिए एक हज़ार आठ सौ चौरानवे शिक्षकों की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा यूपी टीईटी से पहले होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। पीएनपी ने मतलब पीएनपी कार्यालय को ही दोनों परीक्षाएं करानी है, यूपी टीईटी और तथाकथित सुपर टेट। सुपर टेट नाम आप लोगों ने दिया है, ये ऑफिशियल नाम नहीं है। तो यूपी टीईटी के लिए प्राधिकारी की ओर से दो बार प्रस्ताव शासन को भेजा जा चुका है, लेकिन मंजूरी नहीं मिल सकी है। इसी बीच हाईकोर्ट में चल रहे एक मामले के क्रम में सरकार ने शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए कार्यकारी निदेशक 18 जनवरी को जारी कर दिया है। तो सूत्रों की माने तो सरकार का जोर पहले शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने पर है। पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले यदि शासनादेश जारी हो, हो गया तो अप्रैल या मई में परीक्षा कराई जा सकती है। परीक्षा संस्थान ने कुछ बिंदुओं पर सरकार से मार्गदर्शन भी मांगा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब आप लोगों के सामने समस्या ये होगी कि सिलेबस अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है। फिलहाल जो सिलेबस संभावित है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। निश्चित तौर से ये जो परीक्षा होगी उसमें करंट अफेयर जरूर पूछा जाएगा। करंट अफेयर, स्टैटिक जीके, इसके अलावा हिंदी का जो पोर्शन है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और इसके अलावा आपको जो है स्टडी करना है अपने रिलेटेड सब्जेक्ट की, वहाँ से भी क्वेश्चन आएंगे। ईवीएस यानी कि पर्यावरण अध्ययन से भी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट होगा और बहुत ही ज़रूरी होगा मैथ। तो मैथ की तैयारी आप लोग कर लीजिएगा सिक्स टू एट लेवल तक के लिए। और इसके लिए एनसीईआरटी की जो बुक है आज से उसका डिस्कशन इस चैनल पर स्टार्ट किया जा रहा है। और आप लोगों के लिए current affairs, previous current affairs का रिवीजन और स्टैटिक जीके, यानी कि तीनों चीज़ों के लिए एक वीडियो सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे आता है, जिसको आप लोग करंट अफेयर कहते हैं। और करंट अफेयर का ये जो वीडियो होता है रोज़ सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे चैनल पर अपलोड कर दिया जाता है। इसको देखना आप लोग बिल्कुल सुनिश्चित करें एकदम सुबह सुबह ही, क्योंकि सुबह के समय आपका जो दिमाग होता है वो तथ्यों को बहुत ही अच्छे तरीके से याद रख पाता है।
और रिवीजन के लिए हम आपको मंथली PDF भी प्रोवाइड करवाते हैं। फिलहाल चैनल पर दिसंबर 2020 और जनवरी 2021 की जो PDF है वो अवेलेबल है, इसको आप लोग परचेज कर लें और रिवीजन कर डालें फटाफट। और नवंबर की जो जो PDF है वो तैयार हो रही है, बहुत जल्दी नवंबर की PDF भी आपको लोगों को दी जाएगी। फरवरी का करंट अफेयर लगातार चल रहा है और हम लोगों ने कोशिश ये की है कि आपका रिवीजन भी चैनल पर ही करवाया जाए, जिसके लिए हम लोग साप्ताहिक करंट अफेयर भी अपलोड कर रहे हैं। तो साप्ताहिक करंट अफेयर का वीडियो भी अपलोड कर दिया गया है पहले सप्ताह का, उसको भी आप लोग देख लेना। समय दीजिए, पढ़िए, ठीक है, तभी जाके सिलेक्शन होगा। और फिलहाल अभ्युदय योजना के लिए 10 तारीख से पोर्टल स्टार्ट हो रहा है, तो पोर्टल पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, जिसमें निर्धन आय वर्ग के छात्र छात्राएं अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। कक्षाएं जो होंगी वो 16 फरवरी से स्टार्ट होने जा रही हैं। और अभ्युदय की योजना के माध्यम से अभ्यर्थी सिविल सेवा, जेईई, नीट, एनडीए और सीडीएस के तहत ग्रामीण क्षेत्र के निर्धन आयु वर्ग के, यानी कि जो लोग गरीब हैं, उनको निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा। 10 फरवरी को पोर्टल स्टार्ट होगा, उसके बाद हम इस पर करेंगे विस्तार में डिस्कशन। फिलहाल बने रहिए हमारे चैनल पर, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। और एक बात और भी कि सुपर टेट की पूरी तैयारी के लिए चैनल पर बने रहें और हमारे Telegram Channel से जरूर जुड़ जाएं। वहां पर आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन PDF के रूप में शेयर की जाती है, हर वीडियो को शेयर किया जाता है ताकि आपका कोई वीडियो लेक्चर छूटने ना पाए। तो हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद। मैथ की क्लास आप देख लीजिएगा, मैथ की क्लास आज से स्टार्ट हो रही है। आज हम चर्चा करेंगे कि मैथ में क्या क्या टॉपिक है जिस पर ये सारी क्लासेस बिल्कुल चलने वाली हैं, ठीक है। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।